1700वीं sadi में vampire hysteria पूरे यूरोप में फैला हुआ था। उस दौर में Vampires का नाम सुनते ही हर कोई डर जाता था और रात होते ही सभी खुद को अपने घर में बंद कर लेते थे। इसी बीच एक और vampire की कहानी ने लोगों का ध्यान अपनी ओर खींचा। जब 1725 में Serbia के एक गाँव में Peter Plogojowitz नाम का एक किसान अचानक मर गया, लेकिन वो हमेशा के लिए मरा नहीं था। लोगों के मुताबिक Peter अपनी मौत के ठीक 3 दिन बाद अपने कब्र से बाहर निकल आता है और सीधा अपने बेटे के पास पहुंचकर उससे खाना माँगता है। हो सकता है बेचारे Peter को मरने के बाद भूख लग गई हो। खैर, pichli raat toh Peter के बेटे ने उसे खाना खिला दिया, लेकिन दूसरी रात जब वो दोबारा अपने बेटे से खाना मांगने आया तो Peter के बेटे ने उसे खाना देने से मना कर दिया। यहाँ पे अजीब बात यह है कि एक असली vampire सिर्फ खून पीता है, वही इंसानों का खाना Vampires के लिए पॉइजन जैसा होता है। फिर Peter अपने बेटे से खून के बदले नॉर्मल खाना क्यों मांग रहा था? जो भी है, लेकिन Peter के बेटे ने उसे खाना देने से साफ इनकार कर दिया, जिसके बाद Peter ने अपने बेटे को धमकी भरे नजरों से देखा और फिर उसे छोड़कर चला गया। लेकिन यहाँ पे चौंकाने वाली बात यह है कि अगली सुबह Peter का बेटा अपने घर पे मरा हुआ मिला। इसके तुरंत बाद गांव के 9 और लोगों की अचानक मौत हो गई। इन सभी ने अपने मरने से पहले सिर्फ एक ही बात कही थी कि उन्हें ऐसी कमजोरी लग रही है जैसे कि उनकी बॉडी में से किसी ने बड़ी मात्रा में खून निकाल लिया हो। इससे भी अजीब बात यह थी कि सभी गांव वालों ने कहा कि उन्हें Peter का सपना आया था। 9 लोगों की मौत की घटना को ध्यान में रखते हुए लोकल पुजारी ने मजिस्ट्रेट को इस बारे में एक लेटर लिखा, जिसके बाद मजिस्ट्रेट ने इस लेटर को इंपीरियल शाही आर्मी के कमांडर को सौंप दिया। लेटर को देखते ही आर्मी के कमांडर को दूसरे ऑफिसर्स और एक जल्लाद के साथ Peter के गांव वहां पहुंच गए। जल्लाद वो होते हैं जो लोगों को मौत की सजा देते हैं। यहाँ पे कमांडर ने एग्जीक्यूशनर से कहकर उन 9 लोगों के ग्रेव को दोबारा बाहर निकलवाया, लेकिन ऑफिसर्स तब चौंक गए जब उन्होंने Peter की डेड बॉडी को देखा। असल में Peter की बॉडी अच्छे से प्रिजर्व थी, लेकिन उसके मुंह पे खून लगा हुआ था। इस सीन को देखते ही कमांडर घबरा गए। किसी ने Peter की डेड बॉडी के बीच में हाथ रखा था तो उसे सिर्फ और सिर्फ ब्लड फील हुआ, जो Peter की डेड बॉडी में चारों ओर फ्लो हो रहा था। मामले के सीरियसनेस को समझते हुए कमांडर ने ऑर्डर दिया, जिसके बाद Peter की बॉडी को जला दिया गया। इसके बाद बाकी के 9 लोगों की ग्रेव में गार्लिक और वाइट थॉर्न का प्लांट रख दिया गया और इसी के साथ vampire Peter की कहानी का अंत हुआ। कैथोलिक धर्म में माना जाता है कि अगर डेड बॉडी के पास गार्लिक और वाइट थॉर्न रख दिया जाए तो बुरी आत्मा उन्हें कभी परेशान नहीं करती। Vampire की कहानी 1700वीं sadi में खूब फैली थी। हर जगह सिर्फ डरे हुए लोग नजर आ रहे थे। उस दौर में Vampires के कई मामले सामने आए थे। ऐसे माना जाता है कि vampire सच में होते थे, शायद आज भी होते हैं क्योंकि वो कभी मरते नहीं हैं। पर Vampires की सच्चाई क्या है ये तो किसी को नहीं पता।
खैर, ये थी Serbia के Peter की कहानी। हो सकता है कि Bhool Bhulaiyaan-3 में Vampires का कोई एंगल सामने आए, क्योंकि vampire एक ट्रेंडी और इंटरेस्टिंग टॉपिक है जिस पे इंडिया में उतनी बात नहीं की गई है, इसीलिए इस तरह की कहानी दर्शकों के लिए काफ़ी नहीं होगी। तो दोस्तों, आप हमें बताइए कि आप Bhool Bhulaiyaan-3 के लिए कितने एक्साइटेड हैं। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और फिल्मी दुनिया से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल जिसका नाम है Bollygrad Studios.